जय यीशु की मैं हूँ प्रियंका डामोर और आप देख रहे हैं Radio Veritas Asia की Hindi Service. कलीसियाई समाचार में आप सभी का स्वागत है। कलीसियाई समाचारों में प्रमुख है, पॉप ने केविन को AISF का नया सलाहकार नियुक्त किया। रो बनाम वेड को पलटने के सुप्रीम कोर्ट के फैसले का अमेरिकी धर्माध्यक्षों द्वारा स्वागत। हत्या के मामले में जेल की सजा काट रहे पुरोहित और धर्म बहन को अदालत ने दी जमानत। असम में बाढ़ से तबाही के बाद चर्च राहत प्रयासों में शामिल हुआ। कारितास इंडिया ने असम बाढ़ पीड़ितों की मदद के लिए बढ़ाया हाथ। मुंबई तीर्थ वार्षिक वैश्विक रोजरी रिले में शामिल हुआ। कार्डिनल ग्रेसियस ने सभी से देव सहायम की तरह पवित्र बनने का आग्रह किया। ईसाइयों ने भारत के पहले आम आदमी को बदनाम करने वाले लेख की निंदा की। आर्चडायसिस के विरुद्ध धर्म बहन की वीरतापूर्ण संघर्ष पर पुस्तक का विमोचन। चर्च द्वारा संचालित एनजीओ प्राकृतिक आपदाओं से निपटने के लिए ग्रामीणों को कर रहा है प्रशिक्षित।
Radio Veritas Asia आपके लिए लेकर आए हैं RVA mobile app. RVA mobile app पर हमारे विभिन्न प्रकार के कार्यक्रमों का लाभ लें। हमसे जुड़ें और एशियाई ईसाइयत की आवाज़ का हिस्सा बने। आज ही ऐप स्टोर एवं प्ले स्टोर से RVA मोबाइल ऐप डाउनलोड करें।
अब जानते हैं समाचार विस्तार से। पॉप ने केविन को AISF का नया सलाहकार नियुक्त किया। पॉप फ्रांसिस ने प्राइस वाटर हाउस कूपर के पूर्व ऑडिटर श्री केविन इनग्राम को वित्तीय खुफिया और पर्यवेक्षक प्राधिकरण के सलाहकार के रूप में नियुक्त किया। AISF के अध्यक्ष कार्मेलो बारबाग्लो ने पॉप की नियुक्ति पर संतोष व्यक्त किया और कहा, इनग्राम का महत्वपूर्ण पेशेवर अनुभव AISF board की विशेषज्ञता का पूर्वक होगा, जो इसके कार्यों की बेहतर पूर्ति में योगदान देगा। मैं इस तरह के अवसर पर निवर्तमान सलाहकार जोसेफ युवराज पिल्ले और मरिया बियांका फरीना को वर्षों से उनके बहुमूल्य योगदान के लिए धन्यवाद देना चाहता हूँ। रो बनाम वेड को पलटने के सुप्रीम कोर्ट के फैसले का अमेरिकी धर्माध्यक्षों द्वारा स्वागत। संयुक्त राज्य अमेरिका के धर्माध्यक्षों ने शुक्रवार को सर्वोच्च न्यायालय के फैसले के लिए ईश्वर को धन्यवाद दिया, जिसमें रो बनाम वेड 1973 के फैसले को उलट दिया, जिसके जरिए गर्भपात कराने को कानूनी करार दिया गया था और कहा गया था कि संविधान गर्भवती महिलाओं को गर्भपात से जुड़ा फैसले लेने का हक देता है।
एक अलग बयान में जीवन के लिए परम धर्मपीठ अकादमी सरकारों से जीवन को बढ़ावा देने वाली नीतियों को लागू करने का आग्रह करती है। यह हमारे देश के जीवन में एक ऐतिहासिक दिन है, संयुक्त राज्य के कैथोलिक धर्माध्यक्ष सम्मेलन ने अपने बयान में कहा। अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट द्वारा गर्भपात पर विवादास्पद फैसलों को उलटने के फैसले के जवाब में, जिसने मांग पर पूरे देश में गर्भपात को प्रभावी ढंग से अनुमति दी थी। हत्या के मामले में जेल की सजा काट रहे पुरोहित और धर्म बहन को अदालत ने दी जमानत। केरल की एक शीर्ष अदालत ने तीन दशक पहले कनिष्ठ धर्म बहन की हत्या के लिए आजीवन कारावास की सजा काट रहे एक कैथोलिक पुरोहित और एक धर्म बहन को जमानत दे दी है। न्यायमूर्ति के विनोद चंद्रन और न्यायमूर्ति सी जयचंद्रन के केरल के उच्च न्यायालय की खंडपीठ ने उन्हें 23 जून को जमानत पर रिहा होने से पहले पाँच लाख रुपए के बॉन्ड और निष्पादित करने का आदेश दिया। अदालत ने बहत्तर वर्षीय फादर थॉमस कोट्टूर और उनसाठ वर्षीय सिस्टर सेफी को राज्य नहीं छोड़ने का निर्देश दिया है। केरल में कैथोलिक चर्च के लिए जमानत का आदेश एक बड़ी राहत के रूप में आया, क्योंकि उन्होंने उनकी सजा को स्वीकार करने से इनकार कर दिया था, क्योंकि उनका मानना था कि वे निर्दोष थे। असम में बाढ़ से तबाही के बाद चर्च राहत प्रयासों में शामिल हुआ। असम के कुछ हिस्सों में बाढ़ से तबाही मचाने के बाद एक आर्च बिशप मदद मांग रहा है। व्यापक वर्षा से राज्य में भयंकर बाढ़ और भूस्खलन हुआ है और अधिकारियों का कहना है कि सैंतालीस लाख लोग प्रभावित हुए हैं। तेईस लाख लोगों ने सरकार द्वारा स्थापित 810 आपातकालीन शिविरों में शरण ली है। तूफान के कारण कम से कम इक्यासी लोगों की मौत हो गई है। राज्य के सबसे बड़े शहर गुवाहाटी के आर्चबिशप जॉन मुलाचेरी ने कहा कि बाढ़ ने तबाही मचा दी है। अनमोल जीवन के अलावा इसने घरों, फसलों, संपत्ति आदि को भी व्यापक नुकसान पहुंचाया है। कैथोलिक चर्च हमेशा ऐसी किसी भी आपदा के पीड़ितों के साथ खड़ा है। मैं आपको जाति, पंथ और धर्म के बावजूद इस तरह के विनाशकारी प्राकृतिक आपदाओं से प्रभावित लोगों को हर संभव मानवीय सहायता प्रदान करने के लिए प्रोत्साहित करता हूँ। कारितास इंडिया ने असम बाढ़ पीड़ितों की मदद के लिए बढ़ाया हाथ। कारितास इंडिया और उसके सहयोगी संगठन असम में बाढ़ से तबाह होने के बाद राहत अभियान चला रहे हैं। जोनास लाकड़ा ने कहा कि भारत के कैथोलिक बिशप सम्मेलन की सामाजिक विकास शाखा के गुवाहाटी के आर्चडायसिस और दीफू और आइजोल के धर्म प्रांत के अधिकारी क्षेत्र में पड़ने वाले कार्बी अनलोग और होजई और कछार के सबसे बुरी तरह प्रभावित जिलों में लगी हुई है। लकड़ा ने कहा कि दो सप्ताह पहले होजई जिले में भोजन और पोषण, जल स्वच्छता के अलावा आश्रय और गैर खाद्य पदार्थ सहायता प्रदान करने बाढ़ राहत अभियान शुरू किया गया था। वितरित किट में आपातकालीन आश्रय के साथ भोजन, पानी, सूखा राशन और दवा शामिल है। हमारी प्रतिक्रिया विकलांग लोगों, बच्चों और एकल महिलाओं और बुजुर्गों के साथ साथ आदिवासी और अन्य पिछड़े समुदाय को प्राथमिकता देती है।
मुंबई तीर्थ वार्षिक वैश्विक रोजरी रिले में शामिल हुआ। मुंबई में एक मैरियन तीर्थ पुरोहित के पवित्रीकरण के लिए ग्लोबल रोजरी रिले में शामिल हुआ। मुंबई के बांद्रा में माउंट मेरी बेसिलिका के रेक्टर बॉम्बे के सहायक बिशप जॉन रॉड्रिक, जिन्होंने 24 जून की रैली का नेतृत्व किया, ने मंडली को बताया कि बॉम्बे के आर्चडायसिस कार्डिनल ओसवाल्ड ग्रेसियस ने basilica of Our Lady of the Mount में भाग लेने का अनुरोध किया है। बिशप जॉन ने कहा, यीशु के पवित्र हृदय की पवित्रता पर आयोजित इस माला रिले की योजना आयरलैंड में एक वैश्विक पुरोहित संगठन द्वारा बनाई गई है। पुरोहितों से प्रार्थना करने के लिए पवित्रीकरण और उनकी सेविकाएं ताकि वे पूरे चर्च को प्रभु की बुलाहट का जवाब देने में मदद कर सके, ताकि परमेश्वर के राज्य को आगे बढ़ाया जा सके और ट्रिनिटी की महिमा की जा सके। कार्डिनल ग्रेसियस ने सभी से देव सहायम की तरह पवित्र बनने का आग्रह किया। 24 जून को सेंट देव सहायम के कब्र से राष्ट्रीय धन्यवाद प्रार्थना सेवा का आयोजन किया और सभी परिवारों को यीशु के पवित्र हृदय में समर्पित किया। इस अवसर पर अपने घर में बॉम्बे के आर्च बिशप और पॉप फ्रांसिस के शीर्ष सलाहकारों में से एक कार्डिनल ओसवाल्ड ग्रेसियस ने सभी से संत देव सहायम की तरह पवित्र बनने का आग्रह किया। संत देव सहायम का जीवन हमें याद दिलाता है कि पवित्रता का आह्वान सभी ईसाइयों तक न कि केवल पुरोहितों और धार्मिकों तक। कार्डिनल ग्रेसियस ने कहा, हमारी भूमि से पहली विवाहित शहीद का संतीकरण एक बहुत ही महत्वपूर्ण मील का पत्थर है, विशेष रूप से भारत में चर्च के इतिहास में। ईसाइयों ने भारत के पहले आम आदमी को बदनाम करने वाले लेख की निंदा की। कैथोलिकों ने एक हिंदू समर्थक प्रकाशक की आलोचना की है, जिसमें देव सहायम पिल्लई को संत घोषित किए जाने वाला पहला भारतीय आम आदमी, एक चोर जिसे उसके अपराध के लिए गोली मार दी गई थी, की आलोचना की। देव सहायम पिल्लई और एक पवित्र पाप शीर्षक से हाल के विमुद्रीकरण पर सवाल उठाने वाला आपत्तिजनक लेख केसरी के 10 जून के अंक में प्रकाशित हुआ है, जो एक मलयालम भाषा का साप्ताहिक अखबार है, जिसे दक्षिण भारत के केरल राज्य में हिंदू राष्ट्रवादी राष्ट्रीय समन्वयक संघ के मुख्य पत्र के रूप में जाना जाता है। लेखक मुरली परमपुरम के तीन पन्नों के लेख में दावा किया गया है कि कैथोलिक चर्च द्वारा संत की उपाधि के लिए उद्धृत सभी कारण पूरी तरह से झूठे हैं, क्योंकि उनमें कोई भी आध्यात्मिक परिवर्तन नहीं हुआ था। केरल कैथोलिक बिशप काउंसिल के सामाजिक सद्भाव और सतर्कता आयोग के सचिव फादर माइकल पुलिकल ने कहा, आरएसएस पत्रिका लोगों में अविश्वास और भ्रम पैदा कर रही है और इस तरह सांप्रदायिक कलह को बढ़ावा दे रही है। आर्चडायसिस के विरुद्ध धर्म बहन की वीरतापूर्ण संघर्ष पर पुस्तक का विमोचन। एक आभासी समारोह के दौरान 26 जून को कैथोलिक धर्म बहनों के एक समूह और उनकी मंडली के खिलाफ असामान्य संघर्ष पर एक पुस्तक का विमोचन किया गया।
कार्मेलाइट सिस्टर एनी जेस और नारीवादी धर्मशास्त्री कोचुरानी अब्राहम द्वारा संयुक्त रूप से लिखी गई पुस्तक my prophetic struggle the Narakkal story का विमोचन भारत के धार्मिक सम्मेलन की राष्ट्रीय सचिव सिस्टर एल्सा मुथुत द्वारा किया गया था। पहली प्रति एक अनुभवी धर्मशास्त्री जेसुइट फादर टी के जॉन को मिली थी। शाम पाँच बजे से दो घंटे तक चलने वाले समारोह का आयोजन प्रकाशन forum of religious for justice and peace द्वारा किया गया था। यह पुस्तक मदर कार्मेल की मंडली के अमला प्रांत से संबंधित लेख सहित छह धर्म बहनों के एक समूह द्वारा संघर्ष की दिल दहला देने वाली कहानी बताती है। चर्च द्वारा संचालित एनजीओ और प्राकृतिक आपदाओं से निपटने के लिए ग्रामीणों को कर रहा है प्रशिक्षित। जैसे जैसे मानसून नजदीक आ रहा है और बिहार में बाढ़ की आशंका वाले क्षेत्रों में मौसमी दर्द का एक और दौर शुरू होता है। बिहार के सबसे गरीब और आपदा प्रवण क्षेत्रों के लगभग 250 लोग कार्रवाई के लिए तैयार है। वे बिहार के सबसे पुराने चर्च संचालित गैर सरकारी संगठनों में से एक हैं। प्रयासों के कारण प्राकृतिक आपदाओं से उत्पन्न आपदा स्थितियों से निपटने में अपने परिवार और पड़ोसियों की मदद करने के तरीकों में उन्मुख रहे हैं। बिहार जल विकास के निदेशक फादर जेम्स शेखर का कहना है कि बिहार जैसे राज्य में नियमित रूप से बाढ़, भूकंप, सूखा, तूफान और कई अन्य प्रकार की प्राकृतिक आपदाओं की योजना, समन्वय और कार्यान्वयन की एक सतत और एकीकृत प्रतिक्रिया की आवश्यकता होती है। इसी के साथ कलीसिया समाचार समाप्त हुए। अगली बार फिर मुलाकात होगी नई खबरों के साथ। नमस्कार।
Radio Veritas Asia आपके लिए लेकर आए हैं RVA mobile app. RVA mobile app पर हमारे विभिन्न प्रकार के कार्यक्रमों का लाभ लें। हमसे जुड़ें और एशियाई ईसाइयत की आवाज़ का हिस्सा बने। आज ही ऐप स्टोर एवं प्ले स्टोर से RVA मोबाइल ऐप डाउनलोड करें।